राधे राधे दोस्तों, नमस्कार। बबीता किचन में एक बार फिर से आप सबका स्वागत है। फ्रेंड, बबीता किचन में जो आज मैं रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ वो है Green onion की सब्जी, या फिर आप spring onion भी कह सकते हैं, हरी प्याज कह सकते हैं। ये जो हरी प्याज होती है ये एकदम पौष्टिक तत्वों से भरपूर है। इसमें vitamin C, vitamin B twelve, vitamin A और विटामिन के सब प्राप्त भरपूर मात्रा में पाया जाता है। ये हार्ट पेशेंटों के लिए बहुत अच्छा होता है। इसके खाने से हमारा जो डायबिटीज़ वगैरह वाले पेशेंट भी खा सकते हैं। इससे डायबिटीज़ कंट्रोल में रहता है। इससे हमारा जो ब्लड सर्कुलेशन है वो बिल्कुल सही रहता है और हमारे दिल के लिए भी काफ़ी अच्छा होता है। ये भरपूर सर्दियों में काफ़ी अच्छी मात्रा में खाना चाहिए। आज इसी की रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, तो प्लीज़ स्किप ना कीजिए और एंड तक इसको देखिए। ये Green onion जो है, हरी प्याज मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इसको साफ़ करने का एक तरीका होता है। जब भी आप इसे मार्केट से लाएं पहले इसे अच्छी तरह साफ़ करें और इसे धो लें। जब ये सूख जाए थोड़ी सी तब इसे काटें। ये मैंने अच्छी तरह साफ़ करके धो के फिर ये काट लिए। देखिए ऐसे बारीक बारीक काट लिया है। और चाइनीज़ लोग अधिकतर इसे डालते हैं अपनी हर सब्जियों में, क्योंकि इसमें काफ़ी अच्छे मात्रा में विटामिन होते हैं। अब यहाँ मसाले के लिए मैंने दो टमाटर, एक इंची का अदरक का लहसुन और पाँच छः लहसुन की कलियाँ और दो हरी मिर्चें ले ली हैं। इन सबको मैं पीस लूँगी और एक इसका फाइन सा पेस्ट बना लूँगी। ये देखिए यहाँ मैंने इसको पीस लिया है, टमाटर, अदरक, लहसुन, प्याज का पेस्ट। और यहाँ मैंने लिए हैं इसको एक मूंग की दाल की वड़ियाँ। ये मसाले वाली वड़ियाँ मार्केट से इजली मिल जाती हैं, नहीं तो आपके घर वाली तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले मैंने कढ़ाई रख ली है। कढ़ाई को अच्छी तरह गर्म होने देंगे और इसके अंदर हम ऑयल लेंगे। यहाँ फ्रेंड्स मैं मस्टर्ड ऑयल यूज़ कर रही हूँ क्योंकि मस्टर्ड ऑयल काफ़ी अच्छा होता है। इस अनियन के अंदर थोड़ा सा मैं ज़्यादा डालूँगी क्योंकि ये मेरी नॉन स्टिक कढ़ाई नहीं है, चिपक ना जाए, इसलिए थोड़ा सा ऑयल ज़्यादा डाल रही हूँ। सबसे पहले हम इसके अंदर अपनी वड़ियाँ डाल लेंगे। और फ्रेंड्स अगर आप इस तरीके से इसको बनाओगे ना तो आप उंगलियाँ चाटते रह जाएंगे और हर बार आप ऐसे ही बनाएंगे, क्योंकि आलू वगैरह कई लोग अवॉइड करते हैं, तो इसलिए इसमें मैं वड़ियाँ डाल के बना रही हूँ। मेरी वड़ियाँ हो गई, मैं निकाल ली हैं। उसके बाद ही उसी ऑयल के अंदर मैं ये अनियन डाल दूँगी। प्याज डाल दिए मैंने। और देखिए यहाँ मेरा हाफ़ के जी के करीब प्याज था और सौ ग्राम मैंने वड़ियाँ ली थी। प्याज डालने के बाद मैं इसे कंटिन्यू चलाते रहेंगे। देखिए आप देख सकते हैं चलाने से कितना कम हो गया है, क्योंकि प्याज सॉफ्ट हो जाने के बाद थोड़ा सा क्वांटिटी में कम हो जाता है, कहते हैं बुझ जाता है मतलब कि।
इसलिए चलाते रहेंगे हम और इसको अच्छी तरह भूनेंगे। जैसे हम प्याज डाल के भूनते हैं वैसे ही। यहाँ इतने मेरा हो रहा है, गैस स्लो कर दिया मैंने। इतने मैं ये अपनी बड़ियों को थोड़ा सा तोड़ लूँगी। बिल्कुल छोटा छोटा सा इसको कर लेंगे। आप ये ईज़िली हैंड से, हाथ से भी हो जाएगी। ये देखिए, हाथ से भी तोड़ सकते हैं और मैं को थोड़ा छोटा करना था, इसलिए मैं इसको सोटी से कूट रही हूँ। यहाँ देखिए, मैंने इसे छोटा कर लिया है, देख सकते हैं आप। बस ऐसे कर लिया है। बाकी अगर आप और छोटा करना चाहते हैं, कर सकते हैं। या मिक्सी में डाल के हल्का सा चन भी कर सकते हैं। और ये देखिए, यहाँ मेरी प्याज कितनी कम हो गई है। अभी तक मैंने कुछ नहीं डाला, सिर्फ़ प्याज को ही भूना है। अब प्याज जब मेरी कम हो गई, भुन चुकी है तो इसके अंदर मैं अपना ये बड़ियाँ डाल दूँगी। 500 ग्राम प्याज के अंदर 100 ग्राम बड़ियाँ डाली है मैंने। और इसको अच्छी तरह से हम चलाएँगे। ये देखिए, चलाते रहेंगे और इसको हम ढक के थोड़े इस जैसे चला देंगे, उसके बाद हम ये मसाला भी इसके अंदर ऐड कर लेंगे। प्याज, सॉरी, टमाटर, लहसुन, अदरक और हरी मिर्ची का जो पेस्ट बनाया था हमने वो डाल दिया मैंने। और इसको भी अच्छी तरह इसके साथ मिक्स करते रहूँगी। फ्रेंड्स, ये हरी प्याज जो है बहुत ही अच्छा गुणों का ख़जाना है। इसके अंदर जो हमें विटामिन्स, मैग्नीशियम जो मिलता है वो हमारी बॉडी के लिए काफ़ी अच्छा है। इससे हमारा जो हार्ट में सर्कुलेशन भी बढ़िया रहता है। और यहाँ देखिए अच्छे चलाते स्लो गैस पे ही मैं इसे बना रही हूँ। हाई फ्लेम नहीं करेंगे, स्लो गैस पे ही इसको हम दो से तीन मिनट के लिए ढक के पकाएँगे ताकि जो हमारी ये बड़ियाँ हैं इससे सॉफ्ट हो जाए। यहाँ फ्रेंड्स देखिए मैंने खोल लिया है और अच्छी तरह हो गया है और बढ़िया देखिए हमारी एकदम सॉफ्ट हो गई हैं, गल गई है बिल्कुल ही, क्योंकि ये प्याज में जो पानी होता है उसी से मैंने इसको डाला है और पानी भी नहीं डाला, उसी से गल गई हैं। अब फ्रेंड्स यहाँ मैंने इसमें मसाले डाल चुकी थी और मेरा कैमरा ऑन नहीं हुआ था तो मैं आपको बता देती हूँ। यहाँ मैंने आधी चम्मच सूखा धनिया, one fourth red chilli powder, one fourth इसमें डाला था हल्दी पाउडर और नमक स्वाद अनुसार। ये सब चीज़ डाल के चला लेंगे अच्छी तरह। और ये मैंने चला लिया था, आपको दिखाना रह गया था तो मैं इसलिए आपको बता रही हूँ। उसमें कोई एक्स्ट्रा मसाले नहीं जाएंगे क्योंकि जो इसकी अपनी, अपना जो टेस्ट है वो ख़राब हो जाएगा, इसलिए हम एक्स्ट्रा कोई मसाले नहीं डालेंगे। इसमें सिर्फ यही चार मसाले मैंने नॉर्मल घर के मसाले ही डालेंगे। डाल के इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। ये देखिए मसाले सारे एकदम मिक्स हो गए हैं। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे क्योंकि जो मसाले हैं वो अच्छी तरह इसके अंदर हो जाए। तो यहाँ देखिए मैं मुश्किल से इसमें वन फोर्थ कप, छोटे वाला जो कप होता है ये आप समझ सकते हैं, इसी इतना ही लिया है पानी, वन फोर्थ कप पानी डाला है इसके अंदर और इसको अच्छी तरह मिक्स कर देंगे ताकि मसाले पानी के साथ मिक्स होकर अच्छी तरह चल लग जाएं, इस पर चले जाएं, कहीं कम कहीं ज़्यादा ना हो। फ्रेंड्स, मैं आपको बता रही थी कि इसका जो अपना ने अपना स्वाद होता है उसकी भी वजह से इसमें हम कोई एक्स्ट्रा मसाले नहीं डालेंगे, ना हम जीरा ना हींग कुछ नहीं डालेंगे। अब इसको ढक के हम पाँच मिनट के लिए और पकने देंगे। इतने ये पक रहा है इतने मैं आपको थोड़े से और इसके प्याज के गुण बता देती हूँ। प्याज के अंदर जो सल्फ़र होता है वो हमारी बॉडी के लिए बहुत अच्छा होता है। ये भरपूर मात्रा में इसमें सल्फ़र होता है, तो ये ज़रूर हमें सर्दियों में खाना चाहिए। तो ये सर्दियों की नई सब्जियां हैं तो हर घर में ज़रूर एक बार बना के देखिए आप। तो लीजिए, बातों बातों में ही हमारी सब्ज़ी एकदम रेडी हो गई है। ये देखिए कितनी अच्छी पक गई है और देखिए इसकी क्वांटिटी कितनी कम हो गई है पकते पकते, ये देख सकते हैं आप। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है मेरी वीडियो को like share and comment करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अब तक subscribe नहीं किया तो प्लीज़ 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 जल्दी जाइए, चैनल को subscribe कीजिए। ये सिर्फ आपको एक मिनट लगेगा और आपका एक मिनट मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज़ मुझे अपना एक मिनट दीजिए। तो चलिए अब हम इस प्याज की सब्ज़ी को सर्व करते हैं। देखिए कितनी अच्छी लग रही है एकदम, जितनी टेस्ट देखने में टेस्टी लग रही है खाने में उससे भी ज़्यादा टेस्टी है। तो एक बार ज़रूर मेरे तरीके से बनाइए और अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो आपके पूरा परिवार उंगलियां चाटते रह जाएगा और रेसिपी तो आपसे ज़रूर पूछेंगे। ये देखिए कितनी अच्छी मेरी सब्ज़ी बन चुकी है, green onion की सब्ज़ी। चाइनीज़ लोग इसे खाते हैं इसलिए ताकि क्योंकि इसके सल्फ़र काफ़ी अच्छी मात्रा में पाया जाता है, जो हमारे फ़ैट को लूज़ करता है, हमारे फ़ैट को बंद नहीं करने बंद करता है, फ़ैट हमारा ज़्यादा बन बन बढ़ने नहीं देता है, कम ही रखता है। तो लीजिए मेरी ये सब्ज़ी एकदम रेडी है। यहाँ हम इसे चपाती के साथ, सलाद के साथ और थोड़े से रायते के साथ सर्व करिए। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी है तो please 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 channel subscribe जरूर कीजिए और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। Thank you for watching. मिलते हैं next video में। बाय।